नमस्कार, मैं dilip singh एक बार पुनः ई व्याख्यान श्रृंखला में आपका स्वागत करता हूँ। के अधिकार को भारतीय संविधान के अंतर्गत अनुच्छेद 14 से अनुच्छेद 18 में स्थान दिया गया। 14 सबसे पहले हम बात करें अनुच्छेद 14 की, तो अनुच्छेद 14 घोषणा करता है विधि के समक्ष समानता की। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 14 में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। यदि हम इस शब्दावली को ध्यान से देखें तो चार मुख्य बातें इसके अंतर्गत पाते हैं। पहली कि विधि के समान संरक्षण या विधि की समक्ष समता से वंचित न करने का राज्य को निर्देश दिया गया है, अर्थात यह मूल अधिकार राज्य के विरुद्ध प्राप्त है या राज्य के विरुद्ध ही प्रदान किया गया है। इसके अतिरिक्त दूसरी जो प्रमुख बात विधि के समक्ष समता के अंतर्गत कही गई है वह यह है कि विधि के समक्ष समता को न केवल नागरिकों को अपितु व्यक्तियों को प्रदान किया गया है। व्यक्ति से हम आशय केवल भारत के नागरिकों से न लें, अपितु भारत भूमि पर निवासरत सभी व्यक्तियों, यहाँ तक कि विदेशियों को भी विधि के समक्ष समता से राज्य द्वारा अर्थात भारत की व्यवस्था द्वारा वंचित नहीं किया जा सकता है। व्यक्ति के अंत की परिभाषा को यद्यपि भारतीय संविधान में स्पष्ट नहीं किया गया है, किंतु विभिन्न न्यायिक निर्णयों और विभिन्न संविधानविदों द्वारा की गई व्याख्या के अंतर्गत व्यक्ति उसे माना गया है जो न केवल स्वयं वाद दायर कर सकता है, अपितु उसके विरुद्ध भी वाद दायर किया जा सकता है। इसलिए व्यक्ति के अंतर्गत विभिन्न निगमों, कॉरपोरेशंस, कंपनियों, समितियों आदि को भी सम्मिलित किया जाता है। बात करते हैं विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण की। के अंतर्गत दो प्रमुख संदर्भ दिए गए हैं जो अत्यंत महत्वपूर्ण है। पहला, विधि की समता एवं दूसरा, विधि का समान संरक्षण। विधि की समता का संदर्भ ब्रिटेन की संवैधानिक व्यवस्था से प्रेरित है, जबकि विधि का समान संरक्षण का संदर्भ अमेरिका की संवैधानिक व्यवस्था से लिया गया है। विधि की समता का आशय है जिसमें संपूर्ण समानता की बात कही जाती है, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति समान है, जिसमें विशेषाधिकार नहीं है, जहाँ सभी व्यक्तियों को समान भाव से न्यायिक रूप से व्यवहार किया जाता है तथा कोई भी व्यक्ति विधि के प्राधिकार से ऊपर नहीं है, अर्थात विधि से ऊपर, कानून से ऊपर कोई नहीं है। इस प्रकार यदि हम विधि की समता के संदर्भ को देखें तो यह एक नकारात्मक भाव के रूप में सामने आता है। वहीं दूसरी ओर विधि का समान संरक्षण का संदर्भ सकारात्मक भाव लिए हुए है, जिसमें विशेषाधिकारों की अनुपस्थिति की बात नहीं कही जाती, अपितु विधि के द्वारा प्राप्त विशेषाधिकारों और दायित्वों में समानता की बात कही जाती है। अर्थात विशेषाधिकार यदि किसी एक व्यक्ति को प्राप्त है और उसी प्रकार दूसरे व्यक्ति को भी प्राप्त है तो उनमें भेद की कोई गुंजाइश नहीं होगी। दूसरी बात है कि विधि का समान संरक्षण समान विधि और समान नियमों पर बल देता है, अर्थात विधि को न केवल किसी एक व्यक्ति के संदर्भ में अपितु समान समस्त व्यक्तियों के संदर्भ में समान रूप से लागू किया जाए। इसी को आगे चलकर समान लोगों के साथ समान व्यवहार के रूप में भी संदर्भित या परिभाषित किया जा सकता है। के समक्ष समता की जो अनुच्छेद 14 में घोषणा की गई है वह भारत की देन नहीं है, अपितु उसे हमने ब्रिटेन के संविधान से या ब्रिटेन की संवैधानिक व्यवस्था से ग्रहण किया है। प्रसिद्ध ब्रिटिश संविधानविद एवी डाइसी ने विधि के शासन की जो अवधारणा दी थी, विधि के समक्ष समता की अवधारणा उसी से प्रेरित है। चूँकि डाइसी का मानना था कि चूँकि किसी व्यक्ति में मानवीय दुर्बलताएँ हो सकती हैं जो उसे समान भाव से किसी विषय पर निर्णय नहीं लेने दे सकती हैं, इसलिए आवश्यक है कि किसी व्यक्ति के स्थान पर विधि को शासन का सर्वोच्च स्रोत मानते हुए व्यक्ति के स्थान पर ही विधि के शासन की अपेक्षा की जाए। विधि के समक्ष समता भारतीय संविधान का महत्वपूर्ण भाग है, किंतु इसे संविधान में स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं किया गया है। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने अपने अनेक निर्णयों में विधि के समक्ष समता को संविधान के मूल ढांचे का भाग बताया है और इससे किसी भी नागरिक को वंचित न करने के संबंध में अपने अनेक महत्वपूर्ण निर्णय भी प्रदान किए हैं। लॉर्ड एक्टन का एक प्रसिद्ध कथन है कि पूर्ण समानता न तो संभव है और न वांछनीय, इसलिए विधि के समक्ष समता के संदर्भ में भी यह कथन पूरी तरह लागू होता है। भारतीय संविधान में यद्यपि समानता की बात कही गई है और विधि के समक्ष समता को मूलभूत ढांचे के रूप में भी स्वीकार किया गया है, किंतु ऐसे अनेक उदाहरण हैं जब विधि के समक्ष समता को विभिन्न अपवादों के तौर पर देखा गया है। जैसे भारत के राष्ट्रपति और राज्यपाल चूँकि संवैधानिक शासन प्रमुख होते हैं, इस नाते उन्हें कुछ उन्मुक्तियाँ प्राप्त होती हैं। इसी प्रकार विधायिकाओं जैसे संसद और राज्य विधानमंडल के सदस्यों को भी कुछ विधायी विशेषाधिकार तथा न्यायिक उन्मुक्तियाँ भी प्राप्त होती हैं। इसी प्रकार विदेशी राष्ट्रों के प्रमुखों, राजनयिकों, दूतावास के कर्मचारियों तथा कूटनीतिक व्यक्तियों, डिप्लोमेटों आदि को भी कुछ उन्मुक्तियाँ प्राप्त हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भारत में यद्यपि विधि के समक्ष समता की घोषणा की गई है, किंतु उसे लकीर के फकीर के रूप में स्वीकार नहीं किया गया है। समानता के अधिकार के अंतर्गत ही अनुच्छेद 15 में धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का प्रतिषेध किया गया है, जो कि भारतीय सामाजिक व्यवस्था के प्राचीन और ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य को देखते हुए अत्यंत आवश्यक और महत्वपूर्ण बन जाता है। अनुच्छेद 15 के खंड एक में कहा गया है कि राज्य किसी नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा। इस प्रकार यदि हम उक्त पूरी पंक्ति को देखें तो यहाँ हमें चार प्रमुख बातें स्पष्ट होती हैं। पहली कि यह राज्य को निर्देश है कि वह किसी भी प्रकार का कोई विभेद भारत के नागरिकों के साथ न करे। दूसरा कि अनुच्छेद 15 केवल भारत के नागरिकों को प्राप्त है, अर्थात विदेशी देशों के व्यक्तियों को यह मूल अधिकार के रूप में प्राप्त नहीं है। तीसरी बात जो इसमें कही गई है कि केवल शब्द पर अत्यंत बल दिया गया है, जिसका आशय है कि राज्य सिवाय धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी एक के आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा, किंतु अन्य आधारों पर भेदभाव कर सकता है। अनुच्छेद 15 का खंड दो विभिन्न सार्वजनिक स्थानों पर धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव का प्रतिषेध करता है। इसके अनुसार किसी भी नागरिक को सार्वजनिक स्थलों और राज्य के वित्तीय संसाधनों के द्वारा निर्मित विभिन्न स्थानों के उपयोग से वंचित नहीं किया जा सकता है। अनुच्छेद 15 का खंड दो के अंतर्गत प्राप्त मूल अधिकार, जिसमें किसी सार्वजनिक स्थान के उपयोग संबंधी बात कही गई है, को न केवल राज्य के अपितु नागरिकों के विरुद्ध भी प्रदान किया गया है। अर्थात यदि किसी व्यक्ति द्वारा भी किसी व्यक्ति के साथ धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव किया जाता है तो वह भी प्रतिषेध के योग्य है।
अर्थात यह मूल अधिकार न केवल राज्य अपितु व्यक्तियों के विरुद्ध भी प्रदान किया गया है। अब प्रश्न उठता है कि क्या धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर जो भेदभाव का प्रतिषेध किया गया है, क्या वो अन्य आधारों पर किया जा सकता है? तो अनुच्छेद 15 का खंड एक जहाँ केवल शब्द पर बल देता था, वही प्रतिषेध का आधार भी है। अनुच्छेद 15 धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान आदि के आधार पर किसी भी प्रकार के भेदभाव का प्रतिषेध करता है, किंतु इसी अनुच्छेद के खंड एक में जिस केवल शब्द का प्रयोग किया गया है, उसका आशय यह निकलता है कि राज्य अन्य आधारों पर भेदभाव कर सकता है। अनुच्छेद 15 के खंड तीन में जहाँ राज्य के लिए कहा गया है कि वह स्त्रियों और बालकों के लिए विशेष प्रावधान कर सकता है, इसी प्रकार अनुच्छेद चार भी विशिष्ट वर्गों जैसे अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ेपन के आधार पर विशेष उपबंध करने के लिए निर्देशित कर सकता है। वर्ष 2005 में तिरानवेवें संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद 15 में एक नवीन खंड खंड पाँच जोड़ा गया और जिसके द्वारा यह प्रावधान किया गया कि राज्य सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के उत्थान के लिए राज्य द्वारा अनुदान प्राप्त या निजी या अल्पसंख्यक संस्थाओं में प्रवेश के नियमों में छूट प्रदान कर सकता है। इस अनुच्छेद की भावना के अनुरूप संसद के द्वारा वर्ष 2006 में केंद्रीय शैक्षणिक संस्थान प्रवेश में आरक्षण अधिनियम द्वारा ओबीसी वर्ग को 27 प्रतिशत आरक्षण दिया गया।
अब बात करते हैं अनुच्छेद 16 की। अनुच्छेद 16 लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता की बात करता है। अनुच्छेद 16 का खंड एक यह बताता है कि राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समता होगी। इसी प्रकार इसी अनुच्छेद का खंड दो राज्य के अधीन किसी नियोजन या पद के संबंध में धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, उद्भव, जन्म स्थान, निवास या इनमें से किसी के आधार पर न तो नागरिक को अपात्र घोषित करने और न उससे भेद। किंतु संविधान लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता का प्रावधान करता है, किंतु इस अवसर की समानता के तीन प्रमुख अपवाद भी हैं। पहला, अनुच्छेद 16 का खंड तीन, जिसमें संसद किसी विशेष रोजगार के लिए निवास की शर्त आरोपित कर सकती है, जैसा कि सार्वजनिक रोजगार निवास की आवश्यकता अधिनियम उन्नीस लागू किया गया था, जो कि यद्यपि वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में समाप्त कर दिया गया। वर्तमान में आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में ही यह व्यवस्था लागू है कि वहाँ के मूल निवासियों को सार्वजनिक रोजगार के संबंध में कुछ विशिष्ट अधिकार प्रदान किए गए हैं। अवसर की समता पर दूसरा प्रतिबंध अनुच्छेद सोलह चार के द्वारा लगाया गया है, जिसमें लोक नियोजन के अवसर की समता पर दूसरा प्रतिबंध यह लगाया गया है कि राज्य नियुक्तियों में आरक्षण का प्रावधान कर सकता है। यदि राज्य आवश्यक समझे कि किसी पद के लिए किन्हीं विशिष्ट वर्गों का समान प्रतिनिधित्व नहीं है तो वह उनके लिए आरक्षण का लाभ भी प्रदान करता है। यद्यपि यद्यपि भारतीय संविधान में यह कहा गया है कि किसी भी प्रकार का धार्मिक भेदभाव नहीं किया जाएगा, किंतु यदि किसी संस्था के विशिष्ट कार्यों के लिए किसी धार्मिक आधार पर नियुक्ति की आवश्यकता हो, जैसे कि सेना में धार्मिक शिक्षकों आदि की नियुक्ति, तो राज्य इस आधार पर भेदभाव कर सकता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता का अंत करता है। अस्पृश्यता का यद्यपि न तो संविधान में और न ही किसी अधिनियम में परिभाषित किया गया है, किंतु मैसूर हाई कोर्ट ने इसे ऐतिहासिक संदर्भ में परिभाषित करने के लिए कहा था। अनुच्छेद सत्रह यह घोषणा करता है कि अस्पृश्यता का किसी भी रूप में आचरण निषिद्ध होगा तथा अस्पृश्यता से उपजी किसी निर्योग्यता को लागू करना अपराध होगा। वास्तव में इसे दंडनीय बनाया गया है और मूल अधिकारों के अंतर्गत एकमात्र दंडनीय।